हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Tatkal education पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के टॉप 10 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में चर्चा करेंगे, जो सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो बार बार रिपीट करते हैं। आपके SSC GD प्रीवियस एग्जाम में कई बार सारे प्रश्न रिपीट कर चुके हैं। दोस्तों सुबह में 8 बजे सोमवार से शनिवार तक ये वीडियो आपको मिलता है। दोस्तों ये सारे प्रश्न का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जो कि इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों पहला प्रश्न हम देखते हैं। दोस्तों पहला नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है पहला नंबर प्रश्न आपका, देखिए दिया है कि दिए गए संयोजन के उस सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन करें जो दर्पण PQ पर रखने पर बनेगा। यानी इसका कहने का मतलब है जो आपका नीचे PQ दिया हुआ है, ये PQ, इस पर मान लीजिए एक दर्पण रखा हुआ है, ये दर्पण में किस तरह का ये दिखेगा, यानी इसका कहने का मतलब वही है। देखिए इसको क्या करेंगे, अगर दर्पण यहाँ पर रख दिए हम तो यहाँ से हम दर्पण रखे हैं तो अब इसको हम देखेंगे, तो इस पर जब दर्पण रखेंगे तो किस तरह से फिगर बनेगा, तो क्या हो जाएगा, एल है यानी लास्ट वाला जो शुरू में दिखेगा और शुरू वाला लास्ट में दिखेगा। तो यहाँ देखिए एल हो गया, एल को किधर दिखेगा, देखिए यानी एल आपका हो गया तो एल आपको इस तरह से दिखेगा, यानी एल को इस तरह दिखेगा। फिर उसके बाद में देखेंगे यू है, यू तो आपको उसी तरह से दिखेगा। फिर आर दिया है, आर किस तरह दिखेगा, यानी उल्टा दिखेगा तो आर को इस तरह दिखेगा। फिर उसके बाद में सिक्स दिया है तो देखिए सिक्स किस तरह दिखेगा, यानी सिक्स को आपको उल्टा कर दिया है। फिर उसके बाद में यू दिया है, क्यू दिया है, कितना दिया है क्यू, तो क्यू भी आपका उल्टा हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर आपका सही क्यू है, यानी इधर है, लेकिन ई वाला किधर आ जाएगा, इधर आ जाएगा, तो क्यू हो गया। फिर देखेंगे कि आपका सी दिया है तो सी भी उल्टा होगा, यानी सी को आपको इस टाइप से हो जाएगा। अब देखेंगे कि इस तरह के प्रश्न यानी दर्पण में इस तरह का प्रश्न आपको किस ऑप्शन में मिल रहा है। देखिए इस तरह का आपका किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी एल दिया है, यू दिया है, आर दिया है, सिक्स, क्यू और सी, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों दूसरा नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन कीजिए जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। यानी इसका कहने का मतलब है कि नीचे आपका एक सीरीज चल रहा है, उसमें अगला अंक क्या होगा, यानी व्हाट की जगह पर क्या आएगा। देखिए उसे पहले देखेंगे कि सीरीज किस तरह से चल रहा है। यहाँ पर कितना दिया है आपका, तेरह दिया है, कितना दिया है तेरह।
फिर तेरह दिया है, तेरह के बाद में फिर कितना जा रहा है, सत्ताईस, सत्ताईस के बाद में कितना जा रहा है, छप्पन, फिर छप्पन के बाद में कितना जा रहा है, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह से दो सौ चौंतीस। अगला अंक हमको ज्ञात करना है। देखिए इसको किस तरह देखेंगे, यहाँ आपका दिया है तेरह, अगर तेरह में देखिए दो से गुना करते हैं तो सत्ताईस आ जाएगा, यानी तेरह दूनी की छब्बीस होगा और एक जोड़ देंगे। देखिए इसमें क्या करेंगे, जब इसमें क्या करेंगे कि आपको देखिए यहाँ से हम गुना कर लेते हैं। देखिए पहले इसको हम गुना कर लेंगे, देखिए यहाँ से आपको इधर गुना करेंगे और इसको इधर से और इसको इस टाइप से, यानी आपको आसान हो जाएगा। अब इसमें क्या करेंगे, दो से गुना कर देंगे, फिर प्लस एक जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, सत्ताईस आएगा। तेरह दूनी के छब्बीस हो गया, छब्बीस हो गया प्लस एक जोड़ेंगे तो कितना आ गया, सत्ताईस आ गया। उसी तरह से दूसरा भी देखेंगे, देखिए दूसरा क्या करेंगे, सत्ताईस है, सत्ताईस में देखिए दो से गुना करना है, ठीक दो से गुना करेंगे तो सत्ताईस दूनी के कितना हो जाएगा, चौवन, सत्ताईस दूनी के चौवन हो जाएगा। लेकिन क्या किया कि छप्पन लिखा है, यानी दो इसमें देखिए जोड़ देंगे, जब दो हम जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, छप्पन हो गया। ये चौवन दिया है, कितना हो गया, छप्पन हो गया, यानी दो से गुना कर कर प्लस दो जोड़ा है। उसी तरह से इसको भी छप्पन को क्या करेंगे कि दो से गुना कर लेंगे, ठीक दो से गुना कर लेंगे, दो से गुना कर कर और प्लस कितना जोड़ेंगे, देखिए यहाँ से एक दो जा रहा है तो यहाँ पर तीन होगा, कितना होगा, तीन हो जाएगा। उसी तरह से एक यानी दो सौ पंद्रह आ जाएगा, अगर दो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, छप्पन को, अगर छप्पन में दो से गुना करेंगे तो आपका एक सौ बारह और एक सौ बारह में तीन जोड़ दीजिए, कितना हो गया, एक सौ पंद्रह हो गया। ठीक उसी तरह से इसको भी हम बनाएंगे, एक सौ पंद्रह में आपको दो से गुना करेंगे, एक सौ पंद्रह में दो से गुना कर कर और चार जोड़ेंगे, क्योंकि आपका सीरीज एक दो तीन चार से जा रहा है। उसी तरह हो गया, तो अगर एक सौ पंद्रह को दो से गुना करेंगे तो देखिए कितना आ जाएगा, दो सौ तीस आ जाएगा, दो सौ तीस हो गया, लेकिन हमको चौंतीस लिखा है, इसमें प्लस चार जोड़ देंगे, जब प्लस चार जोड़ देंगे तो कितना हो गया, दो सौ चौंतीस हो गया, ठीक हो गया। फिर उसके बाद में जबकि अब कितना आ गया आपको दो सौ चौंतीस आ गया। अब दो सौ चौंतीस में दो से गुना करेंगे, देखिए जब दो से गुना करेंगे यहाँ सीरीज चार था, यहाँ पर पाँच आ जाएगा। जब हम पाँच ले गुना करेंगे तो दो सौ चौंतीस में, दो सौ चौंतीस में कितना से दो से गुना करेंगे तो चार सौ अड़सठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चार सौ अड़सठ। और चार सौ अड़सठ में क्या करेंगे कि पाँच जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, अड़सठ में जोड़ देंगे तो आपका हो जाएगा चार सौ तिहत्तर। देखिए चार सौ तिहत्तर हो जाएगा। तो देखेंगे चार सौ तिहत्तर किस ऑप्शन में दिया हुआ है, किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं।
दोस्तों तीसरा नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि एक निश्चित कूट भाषा में यानी B A double T L E को यानी कितना लिखा है, देखिए बयालीस चालीस चालीस चौबीस दस लिखता यानी लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में K I N G D O M को किस प्रकार लिखा जाएगा। यानी इसका कहने का मतलब है कि जो आपका ई वाला है यानी इसको इतना के रूप में लिखा जाता है, उसी तरह से आपका K I N G D O M को किस भाषा में लिखेगा। देखिए किस प्रकार से हम लिखेंगे, पहले उसको देखेंगे कि आपको पहले वाला किस प्रकार लिखा है, उसी तरह लिखेंगे। यानी कितना दिया है आपका यहाँ पर, देखिए बी दिया है, कितना दिया है B A double T L E हो गया है, ठीक। इसको कितना लिख रहा है, यहाँ से आपको देखिए अलग अलग हम कर देते हैं, जब अलग अलग करेंगे तो कितना दिया है इसको हम चार रख लेते हैं, ठीक। इसके बाद में कितना रखें, देखिए इससे पहले क्या करेंगे, इससे पहले आपको यहाँ पर देखेंगे कि बी कितने पाता है, बी दो पाता है, ए कितने पाता है, एक पाता है, टी कितने पाता है, बीस पाता है, फिर टी कितने पाता है, बीस पर, और एल कितने पाता है, बारह पर, और ई कितने पाता है, पाँच पर। इसको लिखने के बाद में हमको एक इसमें कुछ लॉजिक दिख रहा है। देखिए यहाँ से आपको जब एक लिख रहा है, बी को दो पाता है, लेकिन बी को कितना लिखा है, चार लिखा है, यानी इसका कहने का मतलब है कि इसमें दो से गुना कर दे रहा है, तब ना दो दूनी क्या चार हो गया। फिर उसी प्रकार से एक है, एक को कितना लिखा है, दो लिखा है। देखिए एक को जब दो लिखा है तो इसमें दो से गुना कर रहा है, तो एक में दो से गुना करेंगे तो दो हो जाएगा, कितना हो गया, दो हो गया। फिर उसी प्रकार से देखिए अगर टी है, टी का मान बीस दिया है लेकिन हमको चालीस लिख रहा है, तो चालीस आखिर इसमें दो से गुना करेंगे तो चालीस आ जाएगा, इसमें दो से गुना कर दिया है। फिर इस टी में फिर इसको करेंगे दो से गुना, इसमें भी दो से गुना करेंगे तो चालीस आ जाएगा। फिर आपको एल बारह पाता है, लेकिन इसमें क्या लिख रहा है, देखिए यहाँ पर चौबीस लिखा है, यानी इसका दो गुना किया है, तो अगर इसमें भी दो से गुना करेंगे तो बारह दूनी के कितना हो जाएगा, चौबीस हो गया। फिर उसके बाद में कितना दिया है, ई का मान पाँच दिया है, लेकिन यहाँ पर आपका दस लिख रहा है, यानी ई में दो से गुना करेंगे। देखिए जब दो से गुना कर दिए तो कितना आ गया, पाँच, यानी बयालीस चालीस चालीस चौबीस पाँच आ गया। यानी उसी प्रकार से हम यानी ई वाला को लिखेंगे। देखिए इसको किस तरह लिखेंगे, यहाँ पर आपका कितना दिया है, यहाँ से यहाँ पर आपका दिया है के, कितना दिया है, के दिया है, के हो गया। फिर उसके बाद में I N D एन हो गया, डी हो गया, फिर उसके बाद में ओ हो गया और एम हो गया। देखिए के I N G, जी आपको छूट गया इसमें, जी आपको छूट गया है। तो देखिए यहाँ पर आपका कितना दिया है, यहाँ से हम जी लिख लेंगे, ठीक, जी को लिखेंगे यानी जी हो गया, फिर उसके बाद में डी हो जाएगा, फिर ओ हो गया और फिर एम हो जाएगा, यहाँ से एम हो गया। अब इसको देखिए, इसको क्या करेंगे, यानी इधर देखिए, इधर से हम लिख देते रहें, यानी यहाँ इसको भी हम उसी प्रकार से बनाएंगे। यहाँ देखिए कि अब के कितने पाता है, के को देखेंगे तो के आपको कितने पाता है, के ग्यारह पाता है, तो ग्यारह रख लेंगे। फिर उसके बाद में आई कितने पाता है, नौ पर, फिर एन कितने पाता है तो चौदह पाता है, फिर आपका जी कितने पाता है, सात पर, जी कितने पाता है, सात पर, फिर डी कितने पाता है, चार पर, ओ कितने पाता है, पंद्रह पर, और एम कितने पाता है, तेरह पर, कितने पा गया, तेरह पर। अब देखिए, अब इसमें भी दो से गुना करेंगे, देखिए इसमें दो से गुना करेंगे तो ग्यारह दूनी के बाईस हो गया, फिर इसमें नौ दिया है, आई को नौ, तो नौ में दो से गुना करेंगे, यानी सब में देखिए दो से गुना कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ दूनी के अठारह हो जाएगा। फिर आपको चौदह है, चौदह में दो से गुना करेंगे तो चौदह दूनी के अट्ठाईस हो जाएगा। फिर आपको कितना दिया, सात, सात में दो से गुना करेंगे तो चौदह आ जाएगा। फिर आपको कितना दिया है इसमें, फिर आपको दिया है यानी चार, चार को जब दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ। फिर उसके बाद में दो से गुना करेंगे पंद्रह में तो कितना हो जाएगा, तीस। फिर उसके बाद आपको एम दिया है कितने पर, तेरह पर, तो तेरह पर दो से गुना करेंगे, देखिए इस सब में क्या है, दो से गुना है तो छब्बीस हो जाएगा, तेरह दूना का छब्बीस। तो देखेंगे आपको कि बाईस, अठारह, चौबीस और चौदह और आठ और तीस और छब्बीस, देखेंगे किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी किस ऑप्शन में है, बाईस अठारह, बाईस अठारह यानी दो ऑप्शन में दिख रहा है, उसके बाद में हमको चौबीस दिखना चाहिए, बाईस अठारह के बाद में चौबीस दिखना चाहिए, बाईस अठारह के बाद में चौबीस, यहाँ चौबीस तो आपको नहीं दिया है, कहाँ बाईस अठारह के बाद में चौबीस होना चाहिए। देखते हैं फिर से, देखिए यहाँ पर आपका चौबीस यानी चौदह दूनी के अट्ठाईस होगा ना, यहाँ पर चौदह दूनी के अट्ठाईस होगा यानी अट्ठाईस होगा, तो यहाँ हम आपको चौबीस लिखे थे यानी अट्ठाईस हो जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो गया। अब देखेंगे बाईस अठारह अट्ठाईस और कितना है, चौदह भी होना चाहिए, कितना चौदह। देखिए बाईस अठारह, बाईस अठारह बाईस हो गया, अठारह हो गया, अट्ठाईस हो गया, चौदह हो गया और आठ हो गया और तीस हो गया और छब्बीस, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों चार नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन करें जो निम्न आकृति श्रृंखला में प्रश्नवाचक के चिन्ह के स्थान पर आ सकती हैं। यानी इसका कहने का मतलब है जो आपका नीचे प्रश्नवाचक का चिन्ह दिया है चित्र में उसको ज्ञात करना है। देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह आपको कहाँ दिया है, यानी यहाँ पर दिया है। तो देखेंगे कि आखिर पहला जो है ना, इस तरह के प्रश्न में क्या करते हैं कि सबसे जो पहला है ये पहला उसको दूसरा से हमको समझते हैं, यानी पहले इस दोनों को संबंधित बताएंगे फिर उसके बाद में जो इसको हम संबंधित रखेंगे। तो देखिए पहले इसको क्या देखेंगे, इसमें आपको कितना दिया है, देखिए ये आपका जो दिया है ये ऊपर खामे दिया है, ठीक ऊपर खामे दिया है, लेकिन यहाँ जब दूसरा पर दिया है तो ये तीर यानी किधर हो गया, इस टाइप से हो गया है। उसी तरह से इसमें देखिए, इसमें क्या करेंगे, इसमें आपको कि नीचे खामे दिया है, कितना दिया है नीचे खामे। जब ये ऊपर था तो हमको इधर घूम रहा था, देखिए जब ये ऊपर था तो इसको इधर घुमा दिया, जब मेरा ये नीचे है, ये नीचे है तो ये किधर घूमेगा, जब ये आपको नीचे है तो ये किधर घूमेगा, यानी इधर घूमेगा, क्योंकि एक समान हो गया, इधर घूम गया। फिर उसके बाद में बोला है ये जो दिया है ना ये छोटा वाला, देखिए यहाँ से तो इसको किधर घुमाएंगे, इसको यहाँ से इधर घुमा तो देखिए यहाँ इसको यहाँ से हम यहाँ से इधर रख लेंगे, ठीक। फिर उसके बाद में देखेंगे जब ये आपका छोटा वाला है, देखिए छोटा वाला में इधर आपका माना भरा हुआ है और इसमें दूसरे का में देखिए कि ऊपर भरा हुआ है, यानी क्या किया कि इसको पलट कर इधर ला दिया ऊपर में। उसी तरह से यानी यहाँ पर आपको छोटा सा जो दिया है उसको क्या करेंगे, उसको उसको भी हम पलट देंगे। जब उसको पलटेंगे ना तो नीचे आ जाएगा, यानी उसको पलटेंगे तो किधर आ जाएगा, देखिए यहाँ से जब इसको पलट देंगे तो नीचे आ जाएगा, नीचे। देखिए इस तरह का आप देखेंगे कि इस तरह का जो फिगर है ना किस ऑप्शन में बन रहा है, इस तरह का फिगर किस ऑप्शन में बन रहा है, यानी ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर आपका ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों पांच नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि दिए गए समीकरणों को संतुलित करने के लिए किन दो संख्याओं को परस्पर बदलना होगा। यानी इसका कहने का मतलब है कि आपको दो संख्या कौन सा संख्या बदलें कि जो बराबर हमको 124 आ जाना चाहिए। यानी इधर देखिए बराबर के पहले भी 124 होना चाहिए और बराबर के बाद भी 124 होना चाहिए। यानी कौन सा दो संख्या ऐसे है कि उस आपको आपस में बदलेंगे। देखिए इससे पहले क्या देखेंगे, यहाँ आपको कितना दिया है, देखिए ये आप सी से हम देखते हैं, ऑप्शन नंबर सी से आपको देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी देखिए कितना दिया है, यानी इसका कहने का मतलब है ना कि जो 40 यानी 24 है, 24 के जगह पर 40 रखेंगे और 40 के जगह पर 24 रखेंगे। देखिए यहाँ से आपको अब एक बार समझा देते हैं फिर से, यानी इसका कहने का मतलब है कि जो आपका 24 है ना, 24 ये 40 है तो 40 के जगह पर क्या रखेंगे, देखिए 24 रखेंगे और 24 के जगह पर आपका 40 रखेंगे। यानी इसका कहने का मतलब यही है, यही है कि आपको 40 के जगह पर 24 और 24 के जगह पर 40 रखेंगे। देखिए रख के एक बार देख लेते हैं, यहाँ से आपको रखेंगे कितना दिया है, यहाँ पर आपको कितना दिया है, 15 दिया है तो 15 रख लेंगे, ठीक। फिर उसके बाद में 15 के बाद में फिर कितना दिया है, गुना दिया है 7, फिर प्लस करेंगे और हमको 24 के जगह पर देखिए 24 के यानी 40 दिया है ना, 40 के जगह पर 24 रखना है तो 24 रखेंगे, ठीक। फिर माइनस दिया तो माइनस रखेंगे, फिर उसके बाद में 24 है, 24 के जगह पर हमको क्या रखना होगा, 40 रखना होगा, 40 रख लिए। फिर उसके बाद में भागा 8 दिया है और बराबर 124 दिया है। अब इसको सोल्व करेंगे, देखिए अगर इसमें अगर गुना करेंगे आपको तो कितना हो जाएगा, पंद्रह पचे ना पंद्रह सते एक सौ पाँच हो जाएगा, पंद्रह पच हो गया। फिर उसके बाद में कितना है, 24 है तो 24 को जोड़ लेंगे। फिर इसको क्या करेंगे ना, देखिए इसको भाग कर देते हैं, आठ पाँच चालीस हो गया, कितना हो गया, आठ पाँच चालीस, यानी पाँच मिनट में कट गया तो माइनस कितना हो जाएगा पाँच, बराबर में एक सौ चौबीस। फिर उसके बाद में देखिए अगर इसको क्या करेंगे, जोड़ देंगे तो पाँच चार नौ हो जाएगा, कितना हो गया, पाँच चार नौ हो गया और दो का दो हो गया और एक एक सौ उनतीस हो गया, कितना हो गया, एक सौ उनतीस। एक सौ उनतीस में क्या करेंगे, माइनस पाँच घटा लेंगे, बराबर में एक सौ चौबीस रखेंगे, कितना हो जाएगा, जब इसको घटा लेंगे तो देखिए एक सौ चौबीस बचा, फिर बराबर एक सौ चौबीस बचा, यानी इसका मतलब है कि परस्पर संख्या बदलने पर कौन सा हो गया, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही, सी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों छह नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि दी गई सीट को मोड़कर एक घन बनाया गया है, इस प्रकार बने घन में, यानी ये किसका चिन्ह है, ये आपका एंड का चिन्ह है, यानी एंड का चिन्ह है, यानी एंड दिखने वाले पृष्ठ के विपरीत पृष्ठ पर कौन सा चिन्ह होगा। यानी इसका कहने का मतलब है ना कि जो एंड के चिन्ह, ये आपका एंड का चिन्ह है, उसको विपरीत पर कौन सा दिखेगा। देखिए इस तरह के प्रश्न में किस तरह से आपको विपरीत देखेंगे, यहाँ से आपको किसका देखिए हच यानी इसका विपरीत देखेंगे, इसे पहले देखेंगे आपको प्लस यानी क्या दिया है, अब यहाँ पर आपको भागा, भागा को विपरीत होगा यानी अदरेट का, भागा को विपरीत क्या होगा, अदरेट का चिन्ह होगा। उसी तरह से हच, हच का आपका कौन सा होगा, देखिए हच का जो है विपरीत कौन होगा, प्लस, हच का कौन सा होगा विपरीत, प्लस, यानी आपको एंड, एंड का विपरीत कौन सा होगा, यानी डॉलर का चिन्ह, किसका चिन्ह होगा, ये डॉलर का चिन्ह है, यानी विपरीत हो गया आपका एंड का विपरीत हो गया डॉलर, तो डॉलर हो गया। देखिए तो डॉलर देखेंगे किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों ये सात नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। यानी इसका कहने का मतलब है कि जो आपका ये पहला संबंधित है दूसरा से ना, उसी प्रकार से यानी तीसरा जो है वो चौथा से किस प्रकार संबंधित है। देखिए इस प्रश्न में क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे कि कितना है वाई के एम पी, उसके बाद में क्यू एन एल जेड, तो देखेंगे इसको किस तरह लिखा है। यहाँ देखिए अगर मान लीजिए यहाँ पर आपको कितना दिया है वाई, वाई के बाद में के एम पी, तो इसको किस तरह लिखा है। देखिए अगर इसको देखेंगे तो देखिए अगर पी दिया है तो पी को क्या रखेंगे, देखिए इसको क्या रखेंगे यहाँ पर लाएंगे तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, पी के बाद में कितना आता है क्यू, देखिए यहाँ पर क्यू दिया है ना, ये पी हो गया और एक क्यू हो गया, तो कितना बड़ा है, एक प्लस जोड़ा है, कितना जोड़ा है, एक प्लस इसमें एक जोड़ दिया है। उसी तरह से वाई को देखेंगे, वाई को देखेंगे, देखिए वाई के बाद में यहाँ पर जेड दिया है, यानी वाई को यहाँ पर रख देंगे जेड, क्या हो गया, जेड हो गया, यानी प्लस इसमें भी एक जोड़ा है। उसी तरह से के हो गया, के के बाद में क्या लिख रहा है, एम लिख रहा है, एन लिख रहा है, के के बाद में क्या लिख रहा है, देखिए आपको यहाँ के को एन लिख रहा है, कितना लिखा, एन लिखा है। उसी प्रकार एम को क्या लिखेगा, एम को क्या लिखेगा, यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर आपका के के बाद में एल आता है ना, के एल, हाँ एम एन आता है, एम एन हो गया। देखिए इसमें क्या हो गया कि सब में प्लस वन जोड़ा है, क्या जोड़ा है, सब में प्लस वन जोड़ा है। उसी तरह से आपको यहाँ पर बनाएंगे, इसमें क्या दिया है, देखिए यहाँ में दिया है कि एस यू, एस यू आपको यहाँ पर आओ, देखिए ये दिया है एस यू आर सी। अब इसको बोला है कि अगला अंक क्या लिखेगा, देखिए यहाँ पर अब आपको लिख देते हैं सी, सी को क्या लिखेगा, सी को क्या लिखेगा, तो यहाँ से तो सी को लेना है, तो सी को हमको क्या यहाँ पर लिखेगा ना उसको लेंगे। तो यहाँ पर क्या लिखेगा, सी के बाद में क्या आता है, डी आएगा, फिर आर, आर को बाद में क्या आएगा, देखिए आर के बाद में क्या आता है, आर एस, एस आएगा ना, आर के बाद एस आएगा, आर के बाद एस आएगा, लेकिन ये उल्टा हो जा रहा है, किधर उल्टा बन रहा है, हमको सीधा बनाना है, ये उल्टा बनना, देखिए यहाँ से आपको हम उल्टा बन जा रहा है, यहाँ से उल्टा नहीं बन रहा है। देखिए यहाँ से इसको इधर रखेंगे और इसको इधर रखेंगे और आपको यहाँ से देखिए इसको इधर हो गया और इसको इधर हो गया। क्या करिए कि सब में प्लस वन जोड़ देंगे। अब देखिए सी के बाद में कितना होगा डी, आर के बाद में कितना होगा एस, एस हो गया, यू के बाद में कितना हो जाएगा भी, उसके बाद में एस के बाद में कितना आता है टी, एस के बाद में टी। तो देखेंगे डी एस वी टी किस ऑप्शन में दिख रहा है, डी एस, डी एस और वी टी, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों 8 नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि एक व्यक्ति ने एक महिला का परिचय अपने पिता की बहन की बेटी के रूप में दिया है, महिला उस व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है। यानी इसका देखिए पहले क्या करेंगे, संबंधित को दर्शाएंगे, यानी जो बोला है ना कि व्यक्ति जो है एक महिला की तरफ, तो मान लीजिए इसको व्यक्ति रख देते हैं, यानी व्यक्ति रखेंगे, यहाँ से आपको देखिए ये व्यक्ति हो गया, यानी व्यक्ति हो गया, ये व्यक्ति एक महिला से, तो महिला यहाँ पर रख देते हैं, यानी महिला हो गया, ठीक, महिला को यहाँ पर रख दिए। अब क्या बोला है कि जो एक व्यक्ति महिला का परिचय कराते, यानी इसको परिचय कराते हुए अपने पिता, यानी व्यक्ति के मान लीजिए ये कौन हो गया पिता, व्यक्ति का ये पिता हो गया, ठीक, पिता की बहन, इसकी बहन, पिता की बहन, ये पिता की बहन हो गई, ठीक, पिता की बहन, यहाँ से पिता की बहन की बेटी के रूप में, यानी इसको जो महिला को कराया है उसको किसके रूप में कराया है, बेटी के रूप में, यानी बेटी के रूप में, यहाँ से देखिए बेटी के, ठीक, बेटी के रूप में। अब अब देखिए अब इतना के बाद में फिर बोला है कि महिला उस व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है। देखिए यहाँ से देखिए मान लीजिए व्यक्ति मैं हो गई, ठीक, ये मेरे पिता, मेरे पिता, मेरे पिता की बहन बुआ, बुआ की बेटी, ये महिला जो है ना वो बुआ की बेटी है, तो बुआ की बेटी है, तो यहाँ से बोला है कि जो व्यक्ति है और ये महिला है उसमें किसका संबंधित है। देखिए ये पिता, पिता की बहन, बुआ मेरी, बुआ को लड़की मेरी फुफेरी बहन होगी, कौन होगी, फुफेरी बहन। तो देखिए यहाँ से आपको क्या दिया है, यानी फुफेरी बहन, यहाँ से फुफेरी बहन हो जाएगी। तो फुफेरी बहन देखेंगे किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों नौ नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि डब्ल्यू एक्स वाई और जेड ताश खेल रहे हैं, वाई एक्स के दाईं ओर बैठा है। वाई जो बैठा है ना वाई, वो एक्स के दाईं ओर बैठा है। देखिए यहाँ से आपको क्या करता है, ताश को खेलता है। देखिए यहाँ से आपको इतना हो गया। इसके बाद मतलब कि वाई एक्स के दाईं ओर बैठा है, जो वाई है ना वाई, वो एक्स के दाहिने ओर, तो एक्स के दाहिने ओर वाई बैठा है, ठीक है। फिर उसके बाद मैं बोला है कि जो डब्लू के दाईं ओर बैठा है, जो कि डब्लू के दाईं ओर, डब्लू के देखिए यहाँ से डब्लू के दाईं ओर एक्स बैठा है और एक्स का दाईं ओर वाई बैठा है। और फिर उसके बाद आगे बोला है कि वाई के दाईं ओर कौन बैठा है, तो बोला है कि वाई के जो दाईं ओर है ना, वो वाई के दाईं ओर कौन बैठा है, तो वाई के दाईं ओर दाईं ओर कौन सा है, यहाँ से वाई के दाहिने ओर कौन बैठा है, जेड बैठा है। वाई को दाहिने ओर कौन बैठा है, जेड बैठा है, तो जेड को हम बैठा दिए। फिर उसके बाद में बोला कि वाई के दाईं ओर कौन बैठा है, जेड, तो जेड यानी कौन हो गया, जेड बैठा है। तो जेड देखेंगे किस ऑप्शन में है, जेड देखेंगे किस ऑप्शन में है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों दस नंबर प्रश्न है, इसमें दस नंबर प्रश्न बोल रहा है कि दिए गए आरेख का ध्यान पूर्वक अध्ययन करें और निम्न प्रश्न का उत्तर दें। यानी आपका जो बोला है कि ये आपका जो वेन आरेख है उसको ध्यान से देखे और उत्तर दे। उसके बाद नीचे भी बोला है कि उन ग्रामीण सरकारी शिक्षक की संख्या क्या है जो स्नातक नहीं है। यानी इसना इसका कहने का मतलब है कि जो आपका नीचे ये दिया है उसमें ग्रामीण को और सरकारी को और शिक्षकों की संख्या बताना है और स्नातक को नहीं लेना है, स्नातक को नहीं लेना है। देखिए इसमें फिगर में देखेंगे, देखिए यहाँ से आपको कितना है, ये स्नातक में जा रहा है, कौन सा स्नातक में, लेकिन स्नातक को हमको नहीं लेना है तो इसको छोड़ देंगे। फिर उसके बाद बोला है कि देखिए ग्रामीण भी होना चाहिए, सरकारी भी होना चाहिए और शिक्षक भी होना चाहिए। तो देखिए ग्रामीण कौन सा हो गया, यहाँ से आपको ग्रामीण यानी ग्रामीण देखिए त्रिभुज जो है ना वो ग्रामीण को सूचित करता है, किसको, ग्रामीण को। फिर उसके बाद में देखेंगे सरकारी भी होना चाहिए, तो सरकारी आपका कौन सा है, देखिए सरकारी आपका वृत्त है, कौन है, सरकारी आपका वृत्त में दिया है, यानी सरकारी कर्मचारी है तो जो वृत्त में है, ठीक। फिर उसके बाद में देखिए, फिर उसके बाद में यहाँ दिया है आपको, फिर दिया है कि क्या शिक्षक, शिक्षक दिया है तो शिक्षक में कौन सा है, आयत में। देखिए शिक्षक आपको आयत में दिया है, यानी अध्यापक का मतलब ही शिक्षक है, ये आपका आयत में दिया है। फिर उसके बाद में बोला है कि ग्रामीण भी होना चाहिए, सरकारी भी होना चाहिए और शिक्षक भी होना चाहिए। वो तीनों में कौन सा अंक मिल रहा है, वो तीनों में कौन सा अंक है। देखिए यहाँ देखेंगे आपको, यहाँ से देखिए अगर इस सबको देखेंगे, इसको क्या करेंगे, देखिए यहाँ से आपको दिया है कितना, ये तो आपका ग्रामीण में चला गया, ये जो विदित है आपका सरकारी में चला गया, तो तीनों में तो इसको नहीं लेना है हमको, ठीक, आपको स्नातक को नहीं लेंगे। देखिए इसमें ये अलग हो गया, ये भी अलग हो गया, ये भी अलग है। जो दो है ना, देखिए ये दो है वो आपका तीनों में जाए, तीनों में दिख रहा है दो, आपका सरकारी में भी है, अध्यापक यानी शिक्षक में है और ग्रामीण में है। तो दो देखेंगे किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों फिर मिल अगला वीडियो में मिलेंगे, तब तक जय हिंद दोस्तों।